जय हिंद साथियों, मैं अली स्वागत करता हूं आपका फिर से आपके अपने YouTube channel short trick by Ali sir में। देख लीजिए, जो ये हमारी radiooperator की भर्ती प्रक्रिया का ये पेपर जो है, ये संभावित है कि जून सॉरी जुलाई या अगस्त में हो सकता है। तो उसके लिए कुछ बच्चों के कमेंट्स आ रहे थे कि Youth competition का जो प्रैक्टिस सेट है वो लगवा दीजिए। तो ये Youth competition का प्रैक्टिस सेट मैं लाया हूँ और ये आज जो हमारा पहला प्रैक्टिस सेट है इसमें देख लीजिए, मैं यहाँ से आपको इसके चारों ही पार्ट कराऊंगा, हिंदी, विज्ञान, मैथ और रीजनिंग, चारों ही पार्ट मैं आपको कराऊंगा। तो देख लीजिए, पहले प्रैक्टिस सेट का पहला पार्ट जो हमारे पास है सामान्य हिंदी, वो आपके सामने मैं लेकर आया हूँ। वीडियो शुरू करने से पहले अगर आप हमारे चैनल पर पहली बार हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें, वीडियो अच्छा लगे तो लाइक एंड शेयर भी ज़रूर करें। तो देख लीजिए, शुरू करते हैं आज का आपका अपना प्रैक्टिस सेट। पहला सवाल है आपका पहला, देख लीजिए क्या है कि आपको ये पहरा दिया हुआ है और इसमें से आपको पहरा पढ़ने के बाद उत्तर छाट छाटने हैं। पहरा आपका, तत्परता हमारी सबसे मूल्यवान संपत्ति है, इसके द्वारा विश्वसनीयता प्राप्त होती है। वे लोग जो सदैव जागरूक रहते हैं, तत्काल कार्यरत हो जाते हैं और जो समय के पाबंद हैं, वे सर्वत्र विश्वास के पात्र समझे जाते हैं। वे मालिक जो स्वयं कार्य तत्पर होते हैं, अपने कार्य अपने कर्मचारियों के लिए प्रेरणा का स्रोत बनते हैं और काम की उपेक्षा करने वालों के लिए अंकुश का काम करते हैं। वे अनुशासन का साधन भी बनते हैं। इस प्रकार अपनी उपयोगिता और सफलता में अभिव्यक्ति अभिवृद्धि करने के साथ साथ वे दूसरों की उपयोगिता और सफलता के भी साधन बनते हैं। एक आलसी व्यक्ति हमेशा ही अपने कार्य को भविष्य के लिए स्थगित कर जाता है, करता जाता है, वह समय से पिछड़ता जाता है और इस प्रकार अपने लिए ही नहीं दूसरों के लिए भी विक्षोभ का कारण बनता है। उसकी सेवाओं का कोई आर्थिक मूल्य नहीं समझा जाता है। कार्य के प्रति उत्साह और उसे शीघ्रता से संपन्न करना कार्य तत्परता के दो प्रमुख उत्पादन हैं जो समृद्धि की प्राप्ति में उपयोगी बनते हैं। तो यहाँ से देख लीजिए, ये जो हमारा गद्यांश था इसके अकॉर्डिंग हमें यहाँ से कुछ क्वेश्चनों के उत्तर देने हैं। देख लीजिए, पहला ही प्रश्न है आपका कि उपरोक्त अवतरण का उपर्युक्त शीर्षक है कार्यकुशलता, कार्य तत्परता, कार्य उपयोगिता या जागरूकता। जल्दी से बताइए जो है यहाँ से आ, क्या हो सकता है। तो देख लीजिए, इसमें जो गद्यांश का हमारा शुरू था उसमें ही क्या कह रखा था कि तत्परता हमारी सबसे मूल्यवान संपत्ति है, इसके द्वारा विश्वसनीयता प्राप्त होती है। तो देख लीजिए, तत्परता के बारे में बात की गई है तो आप बताओगे तत्परता कौन से ऑप्शन में है यहाँ से। तो देख लीजिए ऑप्शन नंबर सी कार्य तत्परता, तो इसका ऑप्शन नंबर सी जो है वो बिल्कुल सही है। अब देख लीजिए, तो दूसरे नंबर का सवाल है कि जीवन में सफल सिद्ध होने के लिए आवश्यक उत्पादनों में से एक प्रमुख उत्पादन है कार्य और आर्थिक समझ, जागरूकता, अनुशासन या तत्परता। ठीक है, दूसरे सवाल का भी आंसर आपको देना है। तो देख लीजिए, ये भी जो गद्यांश हमारा किसके ऊपर है, तो आप बताओगे तत्परता के ऊपर है और यहाँ पे तत्परता है ऑप्शन नंबर डी में। तीसरा क्वेश्चन है आपका, देख लीजिए क्या है तीसरा क्वेश्चन, पूरा देखिए।
ये ये तीसरा क्वेश्चन। तीसरा क्वेश्चन है आपका कि गद्यांश का उचित संपेक्ष संप्रेषण कौन सा होगा? तत्परता हमारी मूल्यवान निधि है, इसमें इससे हम तत्पर होकर काम करते हैं और समय पर काम करके सफलता प्राप्त करते हैं। ठीक है, ऑप्शन बी है जागरूक जागरूक व्यक्ति सदैव सदैव उत्साहित होकर तत्परता से अपने कार्य में जुट जाते हैं और अनुशासित होकर उसे समय पर पूरा कर डालते हैं। समय पर कार्य करने से वे अपने कार्य क्षेत्र के कार्य क्षेत्र में सभी के विश्वास पात्र बन जाते हैं और यही विश्वसनीयता सफलता का साधन बनती है, यही तत्परता सफलता और समृद्धि की प्रमुख उत्पादन है। तो देख लीजिए ये जो है आपका बी ऑप्शन ही मुझे सही लग रहा है क्योंकि हम अभी पढ़ते हुए आ रहे हैं, तो मेरा क्या है कि आप इसका ऑप्शन नंबर बी ही बिल्कुल सही है। अब देख लीजिए जो आपका चौथा और पांचवा सवाल है कि लिपि चिन्हों के क्रमबद्ध समूह को क्या कहते हैं? अक्षर, वर्ण, वर्ण समूह या वर्णमाला। तो चौथे नंबर के सवाल का आप आंसर दीजिए। ठीक है, तो देख लीजिए यहाँ से बात की जाए, ठीक है, क्या कहते हैं लिपि चिन्हों के क्रमबद्ध समूह को। तो देख लीजिए जब आप वर्णमाला पढ़ोगे हिंदी में तो क्या था, वर्णों के क्रमबद्ध समूह को क्या कहते हैं, वर्णमाला। ठीक है, तो यहाँ से क्या होगा, ऑप्शन नंबर जो डी होगा आपका वो बिल्कुल सही होगा। आप देख लीजिए जो आपका अगला पांचवा सवाल है कि ऐसी कौन सी दो मात्राएँ हैं जिनका प्रयोग तो किया जाता है किंतु उनका समावेश स्वर में नहीं किया जाता, परंतु उनका समावेश स्वर में नहीं किया जाता। तो आपको बताना है यहाँ से कौन सी है, इनमें से देख लीजिए दो आपके सामने है, आ ई अंग है, री उ और जी ये है अंग और आ। ठीक है, आपको बताना है कि इनमें से कौन सा सही होगा। क्वेश्चन नंबर पाँच का आंसर आपको बताना है। तो देख लीजिए क्या है कि ये जो आपके अंग और आहा होते हैं ये क्या होते हैं आप बताओगे, ये अयोगवाह होते हैं। ठीक है, इन्हें हम स्वरों में काउंट नहीं करते, तो कौन सा आप बताओगे, ऑप्शन नंबर बी जो है वो बिल्कुल सही है, अयोगवाह। ठीक है, अब देख लीजिए जो आपका छठे नंबर का सवाल है, संस्कृत से हिंदी में प्रयुक्त मूल शब्द से वर्तमान स्थायी तद्भव रूप तक पहुंचने के माध्यम में संस्कृत के अशुद्ध या टूटे फूटे रूप में प्रयुक्त होने वाले शब्द क्या कहलाते हैं? तत्सम, विदेशी, देशज या अर्ध तत्सम। यहाँ से आपको छठे सवाल का आंसर बताना है। तो देख लीजिए जो टूटे फूटे स्वरूप में चले जाते हैं वो क्या कहलाते हैं, आप बताओगे अर्ध तत्सम कहलाते हैं। ऑप्शन नंबर डी इसका बिल्कुल सही है। अब देख लीजिए सातवां सवाल है आपका कि शब्द प्रकार के आधार पर मनुष्यता शब्द का कौन सा भेद है? गुणवाचक विशेषण, भाववाचक संज्ञा, जातिवाचक संज्ञा या प्रेरणार्थक क्रिया। तो आपको सातवें सवाल का आंसर बताना है। तो आप बताओगे सातवें सवाल में, ठीक है, तो यहाँ से देख लीजिए मनुष्यता। तो देख लीजिए कुछ ऐसे शब्द होते हैं आपके जो किसी भी मनुष्य की अवस्था, गुण दोष, धर्म, दशा या स्वभाव आदि का बोध कराते हैं, वो क्या होते हैं तो आप बताओगे वो भाववाचक संज्ञा में आते हैं। तो यार देख लीजिए यहाँ से देख लीजिए आप, ये मनुष्यता जो है किसी भी व्यक्ति का गुण या दोष है, तो यहाँ से आप क्या बताओगे, option number B C, sorry C इसका बिल्कुल सही है, भाववाचक संज्ञा। अब देख लीजिए जो आपका आठवें नंबर का सवाल है वो आपके सामने है। सवाल है आपका इंद्रियों को जीत इंद्रियों को जीत लिया हो जिसमें वाक्यांश के लिए एक शब्द इंद्रजीतीय, इंद्र, इंद्रपति या जितेंद्रिय है। तो आपको आठवें सवाल का आंसर बताना है। तो देख लीजिए, जिसने इंद्रियों को जीता हो उसे क्या कहते हैं, तो आप बताओगे जितेंद्रिय कहते हैं, जिसने इंद्रियों को जीत लिया हो। तो ऑप्शन नंबर सी इसका बिल्कुल सही है। से अलगाव किस प्रकार की का बोधक चिन्ह है? कर्ता ने कर्म को करण से संप्रदान के लिए अपदान से अलग ऐसा है, ठीक है, संप्रदान। तो यहाँ से आपको बताना है कि क्या होगा। तो देख लीजिए अपदान से अलग, ठीक है, अलगाव की बात की जाएगी तो ये स्वे जो है ये अपदान पे चला जाएगा और अलगाव की बात नहीं होगी, तो आप बताओगे से किस पे जाएगा, करण कारक पे जाएगा, ठीक है, कर्ता ने कर्म को करण से, ठीक है। तो यहाँ से क्या है, ऑप्शन नंबर डी जो है आपका बिल्कुल सही है। अगला सवाल है दसवें का कि तन शब्द का लिंग निर्धारित कीजिए, पुल्लिंग, स्त्रीलिंग, उभयलिंग या नपुंसकलिंग। तो आपको बताना है कि तन कैसे प्रकार का लिंग है, ठीक है। तो देख लीजिए ये जो आपका तन है ये किस प्रकार का लिंग है, तो आप बताओगे, ठीक। तो यहाँ से देख लीजिए तन जो है आपका ये पुल्लिंग में आएगा, ठीक है। तन किसमें आएगा आप बताओगे, तन आपका पुल्लिंग में आएगा। तन बैल लड़का, ठीक है, कि उसका तन कैसा है, ठीक। तो तन कैसा है मतलब किसमें आएगा आप बताओगे, पुल्लिंग में आएगा। दस ग्यारहवां सवाल है आपका कि उत्तम पुरुष सर्वनाम के किस भेद का एक प्रकार है, निजवाचक, पुरुषवाचक, संबंधवाचक या निश्चयवाचक। तो ग्यारहवें सवाल का आपको आंसर बताना है, तो आप बताओगे जो ग्यारहवें सवाल का आंसर है आपका वो देख लीजिए क्या है कि उत्तम पुरुष जो है आपका पुरुषवाचक संज्ञा है, ऑप्शन नंबर बी इसका बिल्कुल सही है। अब देख लीजिए जो आपका बारह नंबर का सवाल है वो आपके सामने स्क्रीन पर है। सवाल है कंचन एक कृशांगिनी युवती है, इस वाक्य में कौन सी अशुद्धि है? शब्द चयन संबंधित अशुद्धि, वर्तनीगत अशुद्धि, व्याकरण की अशुद्धि या शब्द निर्माण की अशुद्धि। यहाँ से आपको बताना है। तो देख लीजिए यहाँ से क्या, कंचन एक कृशांगिनी युवती है, तो यहाँ से आप बताओगे कौन सी अशुद्धि है इस वाक्य में, ठीक है। तो देख लीजिए यहाँ से आप क्या बताओगे, ये जो आपका कृशांगिनी है इसके साथ आप युवती का प्रयोग नहीं करोगे, तो यहाँ आप क्या बताओगे कि शब्द चयन संबंधी अशुद्धि, ऑप्शन नंबर ए जो है इसका बिल्कुल सही है। अब देख लीजिए तेरहवें नंबर का सवाल है कि निम्नलिखित में से कौन सा अनौपचारिक पात्र का उदाहरण है। मोहल्ले में बिजली की समस्या के लिए जिलाधिकारी को लिखा गया पत्र, बहन के विवाह में शामिल होने के लिए मित्र को लिखा गया पत्र, गाँव में पुस्तकालय खुलवाने हेतु जिला परिषद के अध्यक्ष को लिखा गया पत्र या प्रधानाचार्य को दो दिन के अवकाश के लिए लिखा गया पत्र। तेरहवें सवाल का आपको आंसर बताना है। तो देख लीजिए अनौपचारिक की बात चली है, तो अनौपचारिक पत्र एक ऐसा पत्र होता है जिसे निजी जीवन से जुड़े लोग जैसे परिवार के सदस्य, रिश्तेदार और मित्रों के लिए लिखा जाता है। अतः बताना है आपको कि किसके लिए होगा, तब आप बताओगे कि ऑप्शन नंबर बी जो है इसका बिल्कुल सही है कि बहन के विवाह में शामिल होने के लिए मित्र को लिखा गया पत्र क्या कहलाता है, आपका अनौपचारिक पत्र कहलाता है। अब देख लीजिए जो चौदहवें नंबर का सवाल है आपका, वो आपके सामने स्क्रीन पर है। सवाल है हिंदी भाषा में ह्रस्व स्वरों की संख्या कितनी है? सात, ग्यारह, चार या दो। हिंदी वर्णमाला में ह्रस्व स्वरों की संख्या मतलब संख्या जो है वो कितनी है? तो देख लीजिए ह्रस्व स्वर कितने होते हैं आप बताओगे। जो आपके ह्रस्व स्वर होते हैं वो चार होते हैं। कौन कौन से? जो आपके मूल स्वर होते हैं वही ह्रस्व स्वर होते हैं, जो आपके प्राकृतिक स्वर होते हैं वही मूल, मतलब वही मूल होते हैं, वही प्राकृतिक होते हैं और वही आपके क्या होते हैं ह्रस्व स्वर। कौन कौन से होते हैं आप बताओगे? ए, ध्यान रखना ये आपके जो प्राकृतिक स्वर भी हैं, ई और कौन सा उ और कौन सा आप बताओगे री। ये आपके प्राकृतिक स्वर भी हैं और मूल स्वरों की संख्या भी कितनी है अगर कोई आपसे पूछ ले तो आप बताओगे चार है। कौन कौन से? ये आपके सामने स्क्रीन पर है चारों, ये मूल स्वर हैं आपके, ह्रस्व स्वर हैं आपके, और आप बताओगे यही आपके क्या हैं तो आप बताओगे प्राकृतिक स्वर हैं। तो किस सवाल में इसका आंसर, तो आप बताओगे ऑप्शन नंबर बी जो है बिल्कुल सही है, चार। पंद्रहवा सवाल है कि जिन सामाजिक शब्दों में पहला पद संख्या को व्यक्त करने वाला विशेषण होता है वे शब्द कहलाते हैं द्वंद्व समास, द्विगु समास, बहुव्रीहि समास या अव्ययी भाव समास। तो यहाँ से आपको पंद्रहवें सवाल का आंसर बताना है। तो देख लीजिए जो यहाँ से अगर बात की जाए द्वंद्व समास की, तो देख लीजिए द्वंद्व समास में क्या होता है, योजक चिन्ह ये वाला लगा हुआ होता है और और का लोप होता है और छुपा हुआ, जैसा भाई बहन, माता और पिता, इनके बीच में, ठीक है, राम और श्याम ऐसे। द्विगु समास में क्या होता है आप बताओगे पहला पद संख्यावाची होता है। बहुव्रीहि समास में क्या होता है आप बताओगे बहुव्रीहि समास में किसी की उपाधि आती है, क्या आती है किसी की आप बताओगे उपाधि आती है। और ये अव्ययी भाव समास में क्या होता है तो आप बताओगे जो आपका अव्यय अव्ययी भाव समास होता है उसमें आपको उपसर्ग लाभ मिलता है, ठीक है। तो यहाँ से देख लीजिए बात की गई है संख्यावाची शब्द की, तो संख्यावाची शब्द आपके किसमें आएंगे आप बताओगे द्विगु समास में संख्यावाची शब्द आते हैं। ऑप्शन नंबर बी जो है इसका बिल्कुल सही है। अब देख लीजिए जो आपका सोलह नंबर का सवाल है वो आपके सामने स्क्रीन पर है, करने की कोशिश कीजिए। सवाल है सुहावना लिखाई ब छलिया में निहित प्रत्यय के लिए सही विकल्प चुनिए। अब देख लीजिए प्रत्यय होते क्या हैं, तो प्रत्यय होते हैं जो शब्द के बाद में लगे हुए होते हैं। ये शब्दांश होता है, उपसर्ग भी शब्दांश होता है और प्रत्यय भी क्या होता है आपका शब्दांश होता है, मतलब किसी शब्द का अंश होता है, एक अगला वाला अंश होता है और एक पिछला वाला। तो प्रत्यय होता है जो शब्द के बाद में लगता है वो वाला शब्दांश। तो यहाँ से आपको बताना है सोलहवें सवाल का आंसर। तो देख लीजिए ये जो है आपका है, ये क्या है सुहावना। तो इसे करे अगर आप इसके टुकड़े करेंगे सुहा प्लस आवना, तो आवना आपके दो में है, किसमें, सी और डी में, ठीक है। अब देख लीजिए ये क्या लिखाई, तो क्या होगा इसमें आई, आवना ये है ई, तो ये गलत हो गया, तो बचा कौन आप बताओगे आपका ऑप्शन नंबर डी बिल्कुल सही है। अब देख लीजिए जो आपका अगला सवाल है वो आपके सामने स्क्रीन पर है। सवाल है निम्नलिखित में से कौन सा शब्द तत्सम है। यहाँ से आपको बताना है माँ तत्सम है, मछली तत्सम है, केला तत्सम है या अमूल्य तत्सम है। तो देख लीजिए बात की जाए अमूल्य की, तो अमूल्य क्या है आपका? तत्सम शब्द है, ठीक है। और इसका अगर तद्भव देखें हम तो इसका तद्भव होता है अमोल, ठीक है। माँ, माँ जो है आपका, तो माँ का तत्सम होता है माता, ठीक है। और मछली का तत्सम होता है मत्स्य, और केला का तद्भव होता है आपका कदली, ठीक है। केले का क्या होता है? कदली। तो अमूल्य क्या है आपका? ये तत्सम है ऑलरेडी, ठीक है। और ये सारे तीनों तद्भव हैं। अब देख लीजिए जो आपका अठारहवां सवाल है, जो शब्द संस्कृत भाषा से उत्पन्न या विकसित हुए हैं क्या कहलाते हैं? तत्सम, तद्भव, अर्ध तत्सम या देशज। तो आपको अठारहवें सवाल का भी आंसर बताना है। तो देख लीजिए जो आपका अठारहवां सवाल है उसमें क्या होगा, तो आप बताओगे जो शब्द संस्कृत भाषा से उत्पन्न या विकसित हुए हैं, ठीक है, जो संस्कृत भाषा से आए हैं, अर्थात मतलब जो संस्कृत भाषा के शब्द हैं उन्हें हम क्या कहते हैं? तत्सम कहते हैं। और जिनके साथ क्या करा गया, थोड़ा टोड़ा मड़ोड़ा गया, उन्हें अर्ध तत्सम कहते हैं। और जो संस्कृत भाषा से पूरा ही रूप बदल दिया उन्हें क्या कहते हैं हम? तद्भव शब्द कहते हैं। तो इसका आंसर क्या होगा आपका? ऑप्शन नंबर ए, जो संस्कृत से आए हैं उन्हें तत्सम कहते हैं। अब देख लीजिए उन्नीसवें नंबर का सवाल जो है आपका वो आपके सामने स्क्रीन पर है। सवाल है आपका उन्नीसवां के व्युत्पत्ति के आधार पर किलकिल कौन सा शब्द है? देशज, विदेशज, तत्सम या अर्ध तत्सम। यहाँ से आपको बताना है। तो देख लीजिए, ठीक है, तो देख लीजिए यहाँ से अगर बात की जाए आपकी ये किलकिल जो है आपका कैसा शब्द है, तो यहाँ से देख लीजिए जिन मतलब ये क्या है आपका देशज शब्द है किलकिल। अब ये देशज है कैसे, तो देख लीजिए देशज की अगर बात की जाए कि कैसा है, तो आप बताओगे कि वे शब्द जिनकी उत्पत्ति का मूल पता न हो परंतु वे प्रचलन में हो। जिनकी मूल उत्पत्ति का हमें पता तो है नहीं, किलकिल का पता है हमें कहाँ से उत्पत्ति हुई नहीं, मगर ये प्रचलन में है, तो यहाँ से जाए जो ऐसे शब्द होते हैं जिनकी हमें मूल उत्पत्ति का नहीं पता होता और वो प्रचलन में हो तो वो क्या कहलाएंगे आप बताओगे देशज शब्द। जैसे किलकिल, एक कटोरा, एक लोटा, एक ठेठी, ऐसे जो शब्द होंगे हमारे ये क्या कहलाएंगे आप बताओगे देशज शब्द कहलाएंगे। अब देख लीजिए बीसवें नंबर का सवाल है आपका कि अलमारी कौन सी भाषा का शब्द है, तो देख लीजिए फारसी भाषा में जितने भी आएंगे फसाद वाले आएंगे, अरबी भाषा में जितने भी आएंगे मतलब ये आस्की वाले आएंगे जैसे, ठीक है, जैसे क्या आएगा परफ्यूम इसमें आएगा, जिस्म इसमें आएगा, चश्मा आएगा, गुलाब आएगा, ठीक है। और फारसी में क्या आएंगे ना पसंद, ना मर्द, ना जायज, ठीक है। और ये दवा, और ये पुर्तगाली में क्या आएंगे तो आप बताओगे अलमारी, कपड़े, पतलून, लोटा, बाल्टी, मतलब ये वाली चीज़ें किसमें आएंगे आप बताओगे पुर्तगाली में आएंगे। तो ये आपका अलमारी जो है ये पुर्तगाली भाषा का शब्द है। अब देख लीजिए जो आपका इक्कीस नंबर का सवाल है, सवाल आपका इक्कीसवां कि जिन शब्दों का प्रयोग वाक्य को श्रव्य भा, भावार्थ और बल प्रदान करने के लिए होता है वे वाक्य के अंग नहीं होते, क्या कहलाते हैं आप बताओगे निर्विभक्त, यौगिक, मौलिक या निपात। आप बताओगे क्या होते हैं वे? इक्कीसवें नंबर का सवाल जो है तो आप बताओगे उन्हें हम क्या कहते हैं? निपात कहते हैं। ऑप्शन नंबर डी बिल्कुल सही है। अब देख लीजिए, दिए गए विकल्पों में से शुद्ध शब्द का चयन कीजिए। मूल्यवान, मूल्यवान गलत है क्योंकि हमने पहले में भी पढ़ा मूल्यवान, मूल्यवान पर बड़े ऊ की मात्रा है, ठीक है। मूल्यवान पे क्या है आप बताओगे? बड़े ऊ की मात्रा है, तो मूल्यवान का सही मतलब सही क्या होगा? बड़े ऊ से हो जाएगा, ठीक है। अब देख लीजिए यहाँ पे कौन सही दिख रहा है तो आप बताओगे ये जो आपका दूसरा है क्लिष्ट, ठीक है, क्लिष्ट में ठ नहीं होता ट होता, ये भी आपका गलत है, ठीक है। और ये क्या ब्रह्म, ब्रह्म भी आपका गलत है क्योंकि ब्रह्मा होता है, बचा कौन आपका पृथक, और पृथक क्या है बिल्कुल ठीक है, तो ऑप्शन नंबर डी क्या है इसका बिल्कुल सही जवाब है। अब देख लीजिए जो आपका तेईस नंबर का सवाल है वो आपके सामने स्क्रीन पर है। सवाल है कि दिए गए वाक्यों में से वह शब्द चुनिए जिसका प्रयोग सदा एक वचन के लिए होता है, कक्षा, आंसू, प्राण या प्रति एक। तो देख लीजिए यहाँ से तो सीधा सीधा आपको दिख रहा कौन, ऑप्शन नंबर डी प्रति एक बिल्कुल सही है। अब देख लीजिए जो चौबीस नंबर का सवाल है कि भाई वाक्य, और सॉरी चौबीस नंबर का है कि वाक्यों का वर्गीकरण कितने आधार पर किया गया है। आपको वाक्य का वर्गीकरण बताना है कि कितने आधार पर किया गया है। तो देख लीजिए दो प्रकार, चार प्रकार, आठ प्रकार या तीन प्रकार। तो वाक्य जो भी होते हैं आपके वो दो प्रकार किए जाते हैं। ऑप्शन नंबर ए बिल्कुल सही है। कौन कौन से प्रकार होते हैं आप बताओगे। पहला प्रकार होता है आपका रचना के आधार पर और दूसरा होता है अर्थ के आधार पर, ठीक है। तो दो प्रकार होते हैं। पच्चीसवें नंबर का सवाल, वे वाक्य सरल वाक्य कहलाएंगे जिनमें एक से अधिक प्रधान उपवाक्य हो, एक साधारण और दूसरा आश्रित उपवाक्य हो, एक ही उद्देश्य और एक ही विधेय हो, आश्रित उपवाक्य समुच्चय बोधक अव्यय से जुड़े हों। तो यहाँ से आपको पच्चीसवें नंबर के सवाल का आंसर बताना है। तो देख लीजिए ये जो आएगा पच्चीसवें नंबर के सवाल में कि एक ही उद्देश्य और एक ही विधेय हो तो वे वाक्य क्या कहलाते हैं, हमारे सरल वाक्य कहलाते हैं। जैसे मीना दौड़ती है, राम खेलता है, ठीक है। तो यहाँ देख लीजिए क्या होगा हमारा कि एक ही उद्देश्य होगा और एक ही क्या होगा आपका विधेय होगा। राम है, खेलता है, उद्देश्य खेलना। मीरा दौड़ती है तो मीरा क्या कर रही है, दौड़ रही है। तो ऑप्शन नंबर सी इसका बिल्कुल सही है। प्रत्येक वर्ग का दूसरा और चौथा वर्ण क्या कहलाते हैं, तो आप बताओगे कि प्रत्येक वर्ण का वर्ग का दूसरा और चौथा वर्ण जो होता है वो हमारा क्या कहलाता है, महाप्राण कहलाता है, ठीक है। क्या कहलाता है वो आप बताओगे, महाप्राण कहलाता है। तो ऑप्शन नंबर क्या है इसका, आप बताओगे ऑप्शन नंबर ए इसका बिल्कुल सही है, महाप्राण, ठीक है। और आप बताओगे जो आपका पहला, तीसरा और पांचवा होता है वो क्या होते हैं, अल्पप्राण होते हैं, ठीक है। क्या होते हैं, अल्पप्राण होते हैं। अब देख लीजिए सत्ताईसवें नंबर का सवाल के उच्चारण की दृष्टि से संबल ध्वनि का कौन सा वर्गीकरण है, संप्रक्त ध्वनि, युग्मक ध्वनि, संयुक्त ध्वनि या द्वित्व ध्वनि, ठीक है। यहाँ से आपको बताना है संबल में, ठीक है। सत्ताईसवें नंबर का जो आपका सवाल है तो देख लीजिए उच्चारण की दृष्टि से अगर संबल की बात की जाए तो यह आपकी संप्रक्त ध्वनि का वर्गीकरण है। तो आप बताओगे इसका ऑप्शन नंबर जो आपका ए है वो बिल्कुल सही है। अब देख लीजिए जो 28 नंबर का सवाल है आपका, वो आपके सामने स्क्रीन पर है। सवाल है अट्ठाईसवां कि विपत प्लस जाल क्या है, विपत जाल में कौन सी संधि है। तो देख लीजिए यहाँ से अगर बात की जाए तो जो हमारी व्यंजन संधि का पहला ही नियम है वो क्या कहता है, वो कहता है कि यदि किसी भी वर्ग के, यदि किसी भी वर्ग के पहले वर्ण का मेल किसी भी वर्ग के तीसरे चौथे वर्ण से, स्वर से या अंतस्थ व्यंजन से हो जाए तो वह वर्ण अपने ही वर्ग के तीसरे वर्ण में परिवर्तित हो जाता है। तो देख लीजिए तय का मेल यहाँ से किससे हो रहा आप बताओगे जैसे। तय क्या है देख लीजिए, तय वर्ग का प्रथम वर्ण है और जय क्या है तो आप बताओगे तय वर्ग का तीसरा वर्ण है। इसका मेल इससे हो गया तो क्या बन गया है, अपने ही वर्ग के तीसरे उसमें बन गया। तो ये क्या है यहाँ से हमारी व्यंजन संधि है। ऑप्शन नंबर है, ऑप्शन नंबर जो है हमारा बी बिल्कुल सही है। और एक बात और ध्यान दीजिए, अगर यहाँ से देखें तो पहले भी व्यंजन आ रही है और बाद में भी व्यंजन, जब व्यंजन का मेल व्यंजन से होता है तो व्यंजन संधि बनती है। स्वर संधि के लिए क्या होना चाहिए, दोनों साइड स्वर होने चाहिए। और वृद्धि संधि तो स्वर संधि का रूप है और गुण संधि भी स्वर संधि का रूप है। तो यहाँ से बचा कौन था, आप बताओगे व्यंजन संधि बस खाली। अब देख लीजिए जो उनतीसवें नंबर का सवाल है कि दुरात्मा में कौन सा उपसर्ग है। मैंने बताया था उपसर्ग क्या होता है, एक शब्दांश होता है जो वाक्य के शुरू में लगता है। तो आप बताओगे यहाँ से कौन सा उपसर्ग है ये आपका, ठीक है। तो देख लीजिए बात की जाए यहाँ उपसर्ग की तो देख लीजिए यहाँ से क्या करोगे आप, दुर प्लस आत्मा करोगे, ठीक है। तो दुर का क्या करोगे आप, आधा रह कर दोगे क्योंकि रह से क्या स्वर छिन जाएगा। तो यहाँ से क्या हो गया, ऑप्शन नंबर सी बिल्कुल सही हो चुका है। अब देख लीजिए जो आपका तीस नंबर का सवाल है वो आपके सामने स्क्रीन पर है। सवाल है कि निम्नलिखित में से किस वाक्य में परिमाणवाचक क्रिया विशेषण है। इस बार वर्षा में बहुत ओले पड़े, यह लड़की सुंदर है, मैदान हरा भरा है, तुम या, या तुम अच्छे खिलाड़ी हो। तीसवें नंबर के सवाल का आंसर आपको बताना है। तो जहाँ यहाँ से आप देखोगे जो आपका ऑप्शन नंबर ए है वो बिल्कुल सही है कि इस इस बार बारिश में अधिक बहुत ओले पड़े, ठीक है। इस बार बारिश में क्या बहुत ओले पड़े। अब देख लीजिए जो आपका अगला इकतीस नंबर का सवाल है कि मनोभावों को प्रकट करने वाले वे अविकारी शब्द, अविकारी शब्द जिनका वाक्य से कोई संबंध नहीं रहता क्या कहलाते हैं? विकल्प बोधक अव्यय है, समुच्चय बोधक अव्यय है, विस्मय आदि बोधक अव्यय है या अनुबद्ध बोधक अव्यय है, ठीक है। तो इकतीस नंबर के सवाल का आपको आंसर बताना है। तो देख लीजिए जो आपका ऑप्शन नंबर सी है वो बिल्कुल सही है। मनोभावों को प्रकट करने वाले अविकारी शब्द हमारे क्या कहलाते हैं, आप बताओगे विस्मय आदि बोधक वाक्य कहलाते हैं। अब देख लीजिए जो आपका अगला बत्तीसवें नंबर का सवाल है कि वे भ्रष्टाचार के प्रबल विरोधी थे, वाक्य में सर्वनाम का कौन सा प्रकार है, संबंधवाचक, निजवाचक या निश्चयवाचक या पुरुषवाचक। तो यहाँ से बत्तीसवें सवाल का आपको आंसर बताना है। तो देख लीजिए ठीक है, यहाँ से आपको बताना है कि कौन सा हो सकता है, तो आप बताओगे यहाँ ऑप्शन नंबर डी बिल्कुल सही है, पुरुषवाचक सर्वनाम होगा इसमें। कौन सा होगा आप बताओगे, पुरुषवाचक सर्वनाम होगा। अब देख लीजिए जो आपका तैंतीस नंबर का सवाल है वो आपके सामने स्क्रीन पर है। सवाल है नलिनी कैरव चंद्रप्रिया किसके पर्यायवाची शब्द हैं? आपको बताना है यहाँ से कि किसके पर्यायवाची शब्द हैं ये। ठीक है, तो नलिनी कैरव और चंद्रप्रिया कुमुदिनी के पर्यायवाची शब्द हैं। ठीक है, आपको बताना है किसके हैं ये, कुमुदिनी के। ठीक, तो यहाँ से आपका देख लीजिए जो ऑप्शन नंबर सी है वो बिल्कुल सही है, कुमुदिनी के ये पर्यायवाची शब्द हैं। ठीक है, किसके हैं आप बताओगे, कुमुदिनी के। ठीक, ठीक है, अब देख लीजिए ये तो हो गया कुमुदिनी का। जैसा आपका सौदामिनी है, सौदामिनी किसका है तो आप बताओगे बिजली का पर्यायवाची होता है हमारा सौदामिनी। ठीक है, किसका, बिजली का पर्यायवाची सौदामिनी होता है। और कौमुदी जो होता है ये किसका होता है आप बताओगे, चांदनी का होता है। और कुमुद कला जो होता है आपका, ठीक है, ये चांदनी का या उसका होता है किसका, चांदनी का या चंद्रिका का होता है। और सुमुदिनी किसका होता है आप बताओगे, बिजली का होता है। अब देख लीजिए जो आपका अगला सवाल है, सवाल है आपका चौंतीसवां के शब्द युग्म यदा कदा के सही अर्थ का युग्म का चयन कीजिए। जब तक, जब तब, जब कब, कब तब, कब जब। ठीक है, तो यहाँ से आपको बताना है कि यदा कदा का जो आपका अर्थ निकलेगा क्या निकल कर आएगा। चौंतीसवें सवाल का आंसर आपको बताना है। तो देख लीजिए यदा कदा का होता है जब कब। ठीक है, तो आप बताओगे कौन सा है जब कब में, ऑप्शन नंबर सी बिल्कुल सही है। अब देख लीजिए आपका है सवाल नंबर पैंतीस के नियत और एक है नियत, शब्द युग्म के सही अर्थ का भेद कीजिए। नियत माने इरादा और नियत माने भाग दी, निश्चय इरादा, इरादा और निश्चय। तो देख लीजिए नियत, एक शुरू वाली नियत जो होती है आपकी ये तो इरादा होता है, तो इरादा आपका दो ऑप्शनों में है, तो दो कट के आपके सी डी गलत है। ठीक है, यहाँ से अगर बात की जाए, नहीं कहते हैं नियत, ठीक है, नियत माने इरादा, इरादा भी होता है और निश्चित भी होता है। ठीक है, तो यहाँ से देख लीजिए क्या है। तो अगर बात की जाए नियत नियत की, तो आप बताओगे निश्चित और इरादा इसका सही है बिल्कुल, ऑप्शन नंबर जो सी है आपको बिल्कुल सही है, निश्चित और इरादा। अब देख लीजिए छत्तीसवें नंबर का जो सवाल है आपका वो आपके सामने स्क्रीन पर है। सवाल है छत्तीसवां के आ लोचकों के अनु, अनुरूप हमें अपनी रचना में परिवर्तन करना होगा। इस वाक्य में किसी एक शब्द का संदर्भ और भाव की दृष्टि से उपर्युक्त प्रयोग नहीं हुआ है, उस शब्द का चयन कीजिए, आलोचकों अनुरूप रचना या परिवर्तन। छत्तीसवें सवाल में आपको बताना है। ठीक है, तो देख लीजिए यहाँ अगर बात की जाए तो देख लीजिए जो आपका अनुरूप था इसकी जगह किसका प्रयोग हुआ है, तो अनुरूप जो है हमारा इसकी जगह किसका प्रयोग हुआ है आप बताओगे कि अनुरूप के स्थान पर हमने अनुसार का प्रयोग उपर्युक्त होता है यहाँ पे किसका? अनुसार का। तो आप बताओगे क्या यहाँ ऑप्शन नंबर बी बिल्कुल सही है। आप इसे ऐसा पढ़ सकते थे आलोचकों के अनुसार, ठीक है, आलोचकों के अनुसार पढ़ सकते थे। अब देख लीजिए सैंतीसवें नंबर का जो सवाल है आपका, सवाल है आप सॉरी अब आप चल सकते हैं वाक्य में कौन सी वृत्ति है आपको बतानी है। यह है समर्थ्य सूचक, निश्चय निश्चयार्थ, बाध्यता सूचक या इच्छार्थक, ठीक है। तो आपका सैंतीसवें सवाल का आंसर बताना है। तो देख लीजिए अब आप चल सकते हैं में जो है आपका यह है समर्थ्य, सामर्थ्य सूचक है। ऑप्शन नंबर ए बिल्कुल सही है कि अब आप चलने में समर्थ हैं, ठीक है। क्या है, अब आप चल सकते हैं मतलब आप जो है समर्थ हैं चलने में, ठीक है। अब देख लीजिए अड़तीसवें नंबर का सवाल क्या है आपका कि यदि हिंदी प्रश्नवाचक वाक्य का उत्तर हाँ ओब्लिक ना में दिया जा सके तो उसकी अंग्रेजी अनुवाद करते समय वाक्य शुरू करते हैं इंट्रोगेटिव वर्ड से, ऑक्सिल ऑक्सी ऑक्सिलरी वर्ब से, इन्फिनिटिव से या फाइनाइट वर्ब से। आप बताना है इन चारों में से किससे हम स्टार्ट करेंगे, ठीक है। अड़तीसवें सवाल का आंसर तो आप बताओगे ऑप्शन नंबर बी जो है आपका वर्ब से स्टार्ट करते हैं। ऑप्शन नंबर बी जो है आपका वो बिल्कुल सही है। अब देख लीजिए जो उनतालीसवें नंबर का सवाल है आपका, सवाल है उनतालीसवां कि हमारा सर्वोपरि कर्तव्य है देश की सेवा करना। उपरोक्त वाक्य में वाक्य के सही अंग्रेजी अनुवाद का चयन कीजिए। Our duty is to serve of country, serving serve serving of our country is our duty, our foremost duty is to serve serve the country, our foremost duty to serving the country. इन चारों में से आपको बताना है कि हमारा सर्वोपरि कर्तव्य है देश की सेवा करना। तो उनतालीसवें सवाल का आपको आंसर बताना है। तो देख लीजिए जो आपका उनतालीसवें नंबर का सवाल है उसका आंसर है आपका ऑप्शन नंबर सी, ठीक है। ऑप्शन नंबर सी जो है वो बिल्कुल सही है, our foremost duty to the serve the country, ठीक है। तो यहाँ से आपका जो उनतालीसवें नंबर का आंसर है वो है सी। अब देख लीजिए जो आपका चालीसवां सवाल है, a vulgar mind is one who would like to command command in instead of asking for requesting. दिए गए वाक्य में उपरोक्त वाक्य का सही हिंदू अनुवाद हिंदी अनुवाद कीजिए, ठीक है। तो इसका आपको हिंदी अनुवाद करना है, अंग्रेजी मेरी ठीक नहीं है, ठीक है, इस वजह से आप अंग्रेजी पर ध्यान मत देना। एक अशिष्ट व्यक्ति कुछ कहना कहता नहीं आदेश देता है। एक अशिष्ट व्यक्ति वह कह वह होता है जो कहने या प्रार्थना करने की अपेक्षा आदेश देने की इच्छा रखता है। एक दृष्ट व्यक्ति प्रार्थना करने की अपेक्षा आदेश देना पसंद करता है। एक शरारती व्यक्ति प्रार्थना की अपेक्षा आदेश देने की सोचता है। ठीक है, तो आपको जो आपका चालीसवें नंबर का सवाल है उसका आंसर बताना है। तो देख लीजिए यहाँ से जो ऑप्शन नंबर आपका बी है वो बिल्कुल सही है कि ए वगल माइंड ऑफ द, ठीक है, तो यहाँ से आप बताओगे कि ऑप्शन नंबर बी जो आपका बिल्कुल सही है कि एक विशिष्ट व्यक्ति वह होता है जो कह, कहने या प्रार्थना करने की अपेक्षा आदेश देने की इच्छा रखता है। तो देख लीजिए यहाँ से जो है आपका प्रैक्टिस सेट समाप्त हो चुका है। आपको बताना है कि हिंदी के प्रैक्टिस सेट में आपका जो स्कोर हुआ है वो कितना हुआ है, ठीक है। और फिर मैं बहुत जल्दी इसका विज्ञान का पार्ट और, और, और देख लीजिए जो रीजनिंग और मैथ का पार्ट है वो भी मैं बोर्ड की सहायता से बिल्कुल बोर्ड पे ही इन इसके जो मैथ और रीजनिंग के पार्ट हैं वो सोल्व कराऊंगा। वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक शेयर जरूर करें। आप हमारे चैनल पे पहली बार हैं तो चैनल को सब्सक्राइब भी जरूर करें।